हाँ जी बेटा, क्या हाल है जी आपका? तो बेटा आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो एफएम एंड इको है ग्रुप टू CA Inter में, उसमें इस नए स्टडी मटेरियल में क्या चेंजेस हैं। आ, सारा स्टडी मटेरियल देखा जा चुका है, एफएम का भी और इको का भी। ज़्यादा कुछ खतरे वाली बात नहीं है, पहली बात तो ये मैं क्लियर कर दूँ। सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट हुई है इकोनॉमिक्स में, नेशनल इनकम के चैप्टर में खास तौर पे, जहाँ कहा जाता था कि भी थोड़े न्यूमेरिकल्स कम हैं, बच्चे अपनी प्लस टू वाली बुक्स में से भी करते थे, वहाँ उन्होंने न्यूमेरिकल इलस्ट्रेशन ऐड किए हैं। और जो एफएम वाला आपका पार्ट है उसमें भी वो इलस्ट्रेशंस वगैरह लेके आए हैं और ऐड किया है। तो इसको डिटेल में देखते हैं बेटा। देखिए जी, chapter wise हमने इसको एनालाइज कर दिया और ये आपको पता ही है TELEGRAM चैनल से ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो इसके अंदर हमारे पास जी सबसे पहले जो scope and objectives of financial management है, वहाँ इस पेज नंबर पे जाके छः नए एमसीक्यू हैं, उनकी नंबरिंग भी यहाँ प्रोवाइड की गई है। ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं, कोई एमसीक्यू उसमें कोई ज़्यादा मायने नहीं रखते। Then इसके बाद 1.24 पे थ्योरेटिकल क्वेश्चन नंबर 6 और 7 ऐड किए गए हैं, ये जरूर देख लीजिएगा। टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग में जी आपके पास एमसीक्यूज ही आए हैं। बाकी मैं कह दूं कई जगह पे थ्योरी इंप्रूवमेंट है, मतलब थोड़ा बेटर लिखा है, पॉइंट्स वगैरह बना दिए हैं, थोड़ी एक्सप्लेनेशन अच्छी कर दी है, ऐसा थ्रू आउट हुआ हुआ है, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Then ratio analysis वाले में जाते हैं तो वहाँ दस नए एमसीक्यू, चलो छोड़ो जी, छठवां और सातवां नया क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सर एज सच कोई नए नहीं है कि आप पैनिक क्रिएट करें, क्वेश्चंस आपकी असाइनमेंट्स में ऑलरेडी हैं, ठीक है। ये पुराने प्रैक्टिस मैनुअल से, जैसे फाइनल में काम चल रहा है वही इंटर में चल रहा है, कि वहाँ से क्वेश्चन उठाओ डाल दो, ठीक है जी, ये चीज़ें इन्होंने कर रखी हैं। Then cost of capital में भी एमसीक्यूज ऐड किए गए, एक क्वेश्चन भी आया नया। बड़े चैप्टर्स हैं जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल इंपॉर्टेंट माना जाता है, तो बिल्कुल भी लाइटली ना लेना, ये क्वेश्चन करके देख लेना, कोई दिक्कत आई तो मेरे से पूछ लेना। कैपिटल स्ट्रक्चर्स में एमसीक्यूज क्वेश्चन भी डाले गए दो नए। लीवरेजेस में पूरा डिटेल दिया गया, एमसीक्यू भी आया है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी नया ऐड हुआ है, प्रैक्टिकल भी ऐड हुआ है, और उसके बाद पीछे और प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी ऐड हुए हुए हैं। आप देख रहे हैं चार प्रैक्टिकल हैं, मुश्किल वाले नहीं है। अब फिर इन्वेस्टमेंट डिसीजन, जिसे हम ज़्यादातर कैपिटल बजटिंग के नाम से कहते हैं, यहाँ इन्होंने तकरीबन पांच क्वेश्चन पीछे ऐड कर दिए हैं, ठीक है। तो भाई ये जरूर करना। एक तो आपको याद होगा अगर आप चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, नवंबर ट्वेंटी के आरटीपी में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था कैपिटल बजटिंग का, जिसको मैंने अलग से अपलोड किया था कि भाई ये अगर आ गया तो दिक्कत होगी, याद है, वो ऐड कर दिया गया है। कैपिटल बजटिंग में बार बार ध्यान से सुन लो, स्पेशली बता रहा हूँ, इसके क्वेश्चन जरूर करके देखने हैं आपने, कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए।
Then risk analysis में भी इलस्ट्रेशन 11 जो ऐड हुई है जरूर करनी है, और कुछ क्वेश्चंस भी इसमें बढ़ाए गए ये भी जरूर देखने हैं। डिविडेंड डिसीजन में एक तो थोड़ा अगर आप ओवरऑल भी देखेंगे तो फॉर्मूले थोड़े ज़्यादा बेटर तरीके से एक्सप्लेन्ड है, हल्का फुल्का कोई ज़्यादा चेंज नहीं। कुछ यहाँ क्वेश्चन नए आए हैं वो भी अच्छे हैं, CA Final में से उठाए हैं। हमारी डिविडेंड वाली जो असाइनमेंट है वो पहले ही बहुत ज़्यादा डिटेल्ड है तो दिक्कत नहीं होगी। वर्किंग कैपिटल के चैप्टर में चलते हैं तो वहाँ फैक्टरिंग की थ्योरी को इम्प्रूव किया गया है, थोड़ा ज़्यादा बेटर एक्सप्लेन किया गया है। फिर फोरफिटिंग, ये एक नई थ्योरी है जो ऐड की गई है, बहुत डिटेल्ड कंटेंट है इधर, तो यहाँ ये शुरू हो जाएगा इस पेज पे, तो जरूर आपने देखना। Then question 1 and 2 इसमें नए आए हैं, जो मॉड्यूल में नई एंट्री है पर हमने ऐसे क्वेश्चन कवर कर रखे हैं। Then आते हैं जी इकोनॉमिक्स की तरफ। अब इकोनॉमिक्स में अगर आप देखें जो नेशनल इनकम अकाउंटिंग वाला चैप्टर है तो उसमें कैलकुलेशन ऑफ रियल जीडीपी थोड़ा बेटर वे में समझाया गया है। इलस्ट्रेशंस यहाँ ऐड हो रही हैं 8, फिर यहाँ 15 तक पहुँच जाती हैं इलस्ट्रेशन पहले चैप्टर के अंदर। इजी इलस्ट्रेशन है, प्लस टू लेवल की इलस्ट्रेशन है वैसे तो, बट फिर भी आपने एक बार गो थ्रू होना, ठीक है जी। फिर उसके बाद इन पेजेस पे जीडीपी एंड वेलफेयर थ्योरी, ये एक नया टॉपिक ऐड हुआ हल्का सा, जरूर देख के जाएं मई 21 वाले बच्चे, ठीक है भाई, क्योंकि ये एक नई थ्योरी ऐड की गई है, मुश्किल नहीं है, बट पुराने मॉड्यूल में नहीं था तो बताना जरूरी समझा। Then फिर आप नेशनल इनकम में देखते हैं क्वेश्चन 13 और 14 ऐड किए ना लॉन्ग आंसर टाइप में, एप्लीकेशन ओरिएंटेड पांचवा और छठवां ऐड किया, जरूर करना। इसमें जो भी एडिशन ज़्यादातर हो रहा है वो आरटीपी बेस्ड है। आरटीपी में जो क्वेश्चंस आते थे ना अपने एप्लीकेशन ओरिएंटेड, वो उठा के ऐड कर रहे हैं। फिर कीन्सियन थ्योरी में आते हैं तो वहाँ पे जी यहाँ से लेके यहाँ तक जो पेजेस हैं पूरा एक चैप्टर है ऑलमोस्ट 18 इलस्ट्रेशन ऐड कर दिए हैं, थ्योरी इंप्रूव कर दी गई है। शॉर्ट आंसर टाइप में क्वेश्चन नंबर 15 नया आया है, लॉन्ग में क्वेश्चन नंबर 12, एप्लीकेशन ओरिएंटेड में 3 क्वेश्चन नए, ठीक है भाई, पूरा होलसेल में है। अब पब्लिक फाइनेंस में जाते हो तो उसमें उन्होंने इंट्रोडक्शन में ही, शुरू में ही 2.2 पेज पे ही ना, जब ये शुरू होगा चैप्टर आपका, कोविड रिलेटेड नए एग्जाम्पल ऐड किए। जैसे वीडियोस भी हमने जब की थी, जब कोरोना चल रहा था, आपको रिकॉर्डिंग आती थी, तो कोविड के रिगार्डिंग मैं भी एग्जाम्पल कोविड से जुड़े हुए दे रहा था कि उस वक्त बनता था कि पता था कि भाई अब ये बच्चे देख रहे हैं इकोनॉमी में क्या हो रहा है, हालात क्या हैं, तो उसके अकॉर्डिंग तो वैसे एग्जाम्पल इन्होंने इंट्रोडक्शन में ऐड कर दिए। केस स्टडी नंबर 2 को बदल दिया गया है, अलग टॉपिक पे आ गई है वो, अच्छी केस स्टडी है, सिंपल है। Then उसके बाद जी फिस्कल पॉलिसी जो इसी का एक पार्ट है, वहाँ 4 इलस्ट्रेशन आपको दिख रहे हैं। फिर 2.133 पे लिखा गया है fiscal response to COVID nineteen. Fiscal measures क्या लिए गवर्नमेंट ने कोविड नाइन्टीन के लिए, बहुत आरबीआई की मीटिंग्स होती थी, बहुत कुछ अनाउंसमेंट्स होती थी, बड़े उसके हाईलाइट्स यहाँ दिए हुए हैं, ठीक है सर, जरूर देखिएगा। Then उसके बाद कहता है फिस्कल पॉलिसी में ही क्वेश्चन नंबर 3 एप्लीकेशन ओरिएंटेड में ऐड किया गया है।
अब मनी सप्लाई आ जाता है, मनी आ जाता है, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट ऑफ मनी जिसे हम कहते हैं। तो उसमें यहाँ ये मनी डिमांड वाले में दो और तीन एप्लीकेशन ओरिएंटेड क्वेश्चन, मतलब दो क्वेश्चन ऐड किए, क्वेश्चन नंबर दो और क्वेश्चन नंबर तीन। और यहाँ कॉन्सेप्ट ऑफ मनी सप्लाई में इंप्रूवमेंट हुई है थ्योरी में, आप देखेंगे मॉड्यूल आपको ज़्यादा अच्छा समझ आएगा। फिफ्थ फाइव इलस्ट्रेशन एडेड, पांच इलस्ट्रेशन ऐड हुई यहाँ भी, इलस्ट्रेशंस काफ़ी लाए हैं इकोनॉमिक्स में। और यहाँ अपडेशन की इन्होंने पॉलिसी रेट के टॉपिक में, उसे लेटेस्ट कर दिया गया है। देन उसके बाद जी monetary and macro financial policies during Covid pandemic, ये थ्योरी भी दी। मई 21 ऑनवर्ड के लिए मॉड्यूल्स आए हैं, जिस तरह हमें अच्छे से पता है। पर बेटा जो ये चीज़ है ना, कोविड वाले हालात जो हुए हुए हैं वो काफ़ी देर से हुए। तो अगर आप जनवरी वाली सीरीज़ में भी पेपर में बैठ रहे हो और थोड़ा बहुत इन चीज़ों को रिवाइज़ करने वाले हो, तो एग्जाम्पल अगर यहाँ से भी आपने उठाना है, पढ़ना है, तो हल्का फुल्का पढ़ सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा कि ज़रूरी, बट यार अगर कुछ कोविड रिगार्डिंग या कुछ ऐसी चीज़ जो मैक्रो मेजर क्या होना चाहिए ऐसी सिचुएशन में, मॉनेटरी पॉलिसी किस तरफ जानी चाहिए, ऐसा कुछ लिखना आ जाए तो यार इतना तो आपको आना ही चाहिए ना। तो उसके लिए आप अगर ये पेजेस को रेफर करना चाहते हैं नए स्टडी मटेरियल में तो अभी भी कर सकते हैं। वैसे मई 21 है स्ट्रिक्टली उसमें लिख रखा। Then theories of international trade, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन ऐड किया गया, एप्लीकेशन ओरिएंटेड क्वेश्चन। फिर इंस्ट्रूमेंट ऑफ ट्रेड पॉलिसी में लेटेस्ट इवेंट एडेड, इसमें क्या था, चाइना रिलेटेड एग्जांपल दिए सारे इन्होंने लेटेस्ट, कि हमने जी ऐप्स बैन कर दी, हमने फलाना इंपोर्ट पे बैन लगा दिया, जो माहौल बना था आपको पता उसके अकॉर्डिंग एग्जांपल्स को बदल दिया जाता है, वो यहाँ हुआ। फिर एक detail of India dispute at WTO, ऐसा हम पहले कुछ नहीं देखते थे मॉड्यूल में, ये भी आ गया। फिर टेबल्स को अपडेट किया गया, ये दो टेबल्स हैं, वो फ्लोटिंग रेट फिक्स रेट वाला जो टॉपिक होता है ना, वहाँ पे वेरियस कंट्रीज का जो डाटा वो बहुत अपडेट कर दिया गया। फिर इंटरनेशनल कैपिटल मूवमेंट्स में अगर आप देखो तो क्वेश्चन नंबर टू ऐड हुआ है, एप्लीकेशन ओरिएंटेड सवाल है। ओवरऑल अगर देखें, क्योंकि हमने डिटेल्ड एनालिसिस आपको अभी तक सारे सब्जेक्ट्स का दिया है कि हर जगह बताया कहाँ पे क्या है, पैनिक क्रिएट करने वाली कोई बात नहीं, ठीक है। अगर कोचिंग पहले हो चुकी है, दोबारा कोचिंग लेने वाली भी कोई बात नहीं, ठीक। Capital budgeting, risk analysis, dividend वगैरह जहाँ भी क्वेश्चन ऐड हुए हैं वो जरूर एक बार कर लीजिए, नहीं समझ आ रहे हैं पूछ लीजिए। इकोनॉमिक्स अगर रिवाइज करने बैठ रहे हैं मई 21 खास तौर पे, अगर आपका वो टारगेट है, तो भाई ये नए वाले एग्जांपल्स, कोविड रिलेटेड जो भी थ्योरीज ऐड की गई, नई इलस्ट्रेशंस जो ऐड की गई हैं, जरूर जरूर देख के जाओ, जरूर। हाँ जी, आगे जो अब स्टूडेंट्स क्लासेस ज्वाइन कर चुके हैं मई 21 के लिए, उनके पास गूगल ड्राइव के लिंक्स आ चुके हैं, पेन ड्राइव्स भी डिस्पैच हो रही हैं, तो उनको इसका अपडेट जरूर दिया जाएगा। मतलब ये जो थोड़ा बहुत ही है, कुछ पेजेस ही हैं, ये नहीं कि सारे चैप्टर ही आपके चेंज हो गए, थोड़ा बहुत कोविड रिलेटेड जो एग्जाम्पल दिया है वो खुद भी पढ़ने से समझ आ रहा है, but still update will be provided, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इतना ही था बेटा जी, F M eco C A inter group two में हल्का सा चेंज मई 21 के लिए। ओके जी बेटा, बाय बाय।